हम लोग जा रहे थे, बस ऐसे गाड़ी ले आकर कर सीधे ऐसे ऐसे गाड़ी खड़ा कर दिए। उसमें हम लोग लड़ गए। वो जो हमारे पीछे बैठा था वो उतर के भाग गया तुरंत।
हम्म।
उतर भाग के हाँ ankush उतर के भाग गया।
ankush.
हाथी हाथी की तरह वो भी था राड, उसी से मारने लगे तुरंत।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म, कितने लोग थे?
वैसा कि सात आठ लोग थे। तुरंत पुलिस आई। उसके बाद हम एक सौ आठ पे फ़ोन किए, एक सौ आठ नंबर नहीं आई, ऑटो बुलाएँ तुरंत।
हम्म। varansi में दो दिनों पहले जिस saurabh yadav नामक युवक की हत्या हुई थी, उस केस से संबंधित उस chasmeed के पास हम हैं जो सौरभ का दोस्त है और उस घटना के दौरान वहीं पर था जब उसके ऊपर हमला हो रहा था, उसको मारा पीटा जा रहा था। ये बताओ कि क्या तुमने देखा, कैसे गए उस दिन, कहाँ पे थे तुम और कहाँ पर उसको मारा पीटा किन लोगों ने?
रात में हम लोग जा रहे थे, हम घर पे थे घर, उसके बाद हमें कॉल आया, एक ankush नाम का लड़का था, वो बुलाया, कहा भाई आओ एक जगह चलना है। तो हम आए ring road के पास। ring road से हमें मैं सौरभ भैया को कॉल किया, वो अपने मोबाइल से कहा चलो भाई एक जगह काम है। तो हम वो उसको बैठा कर हम लोग पांडेपुर जा रहे थे। तब तक में इन्हें
मतलब तुम, ankush और सौरभ पांडेपुर जाने लगे।
हाँ हाँ पांडेपुर जाने लगे। तब तक में सौरभ भैया को कॉल आया एक, वो बोला भाई हमें लोग मार के मुआ देंगे, जल्दी आओ।
हम्म, हम्म,
तुरंत वहाँ से गाड़ी घुमा लिए, हम लोग आशापुर आने लगे। तब तक बीच में अशोका के पास थोड़ा सा आगे एक वो था, थोड़ा वो टाइप में गड्ढा टाइप में नहीं, अंधेरा टाइप में था, और प्लस वहाँ पे भीड़ नहीं था, बस उसी हाँ उसी पे गाड़ी रोके।
हम्म, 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 सन्नाटा था। हम्म,
ऐसे हम लोग जा रहे थे, बस ऐसे गाड़ी ले आकर कर सीधे ऐसे ऐसे गाड़ी खड़ा कर दिए।
हम्म,
उसमें हम लोग लड़ गए। वो जो हमारे पीछे बैठा था वो उतर के भाग गया तुरंत।
हम्म, ankush.
उतर भाग के हाँ ankush उतर के भाग गया। हम लोग लोग भागने वाले थे, तब तक वो सौरभ भैया भागे, वो पुलिया था बीच में, उसमें कूद कर सोचे भाग जाएं।
हम्म, हम्म,
तब तक में उनका शरीर थोड़ा हाइट, वो भाग नहीं पाए, बस उसी में लोग पकड़ के मारने लगे सीधे।
हम्म। कौन थे वो लोग, कितने लोग थे, क्या क्या हथियार था उनके पास?
उस उनके पास एक वो मोटा सा सा वो था, उसका क्या नाम है, हाथी हाथी की तरह वो भी था राड, उसी से मारने लगे तुरंत।
हम्म, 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 हम्म। कितने लोग थे?
वैसा कि सात आठ लोग थे।
अच्छा, तो अ, कौन थे वो, तुम पहचाने उस समय?
नहीं, हम पहचाने नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म। तो तुम वो, तुम वहाँ पे खड़े थे, सब देख रहे थे?
हम वहाँ पे खड़े थे, हम गए छुड़ाने, हम लोग हमें धक्का दिया गया।
हम्म, हम्म। फिर कितने देर तक ये सब चलता रहा?
एक करीबन दस मिनट चला, कोई तब तक में कोई नहीं आया। तब हम पुलिस को कॉल किए, पुलिस आई, हमें पुलिस बुलाए, तुरंत पुलिस आई।
तुम ही बुलाए पुलिस को? हम्म,
उसके बाद हम एक सौ आठ पे फ़ोन किए, एक सौ आठ नंबर नहीं आई, ऑटो बुलाएँ तुरंत, लेकर दीनदयाल गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
दीनदयाल से फिर हाँ पुलिस साथ में थी, दीनदयाल गए, दीनदयाल से रिफर कर दिया बी एच यू के लिए।
पुलिस साथ में थी? हम्म।
हम बी एच यू लेकर चले गए, बी एच यू सब काम होने लगा।
हम्म। अच्छा, तो फिर क्या उस समय सौरभ सही था? मतलब उस समय हम्म हम्म।
हाँ उस समय सांस चल रहा था, उस समय बोल नहीं पा रहे थे, सांस चल रहा था।
हम्म। फिर सुबह सुबह उसकी मौत हो गई।
सुबह हम हाँ सुबह
तो ये सब कैसे, कौन थे इसके पीछे उसको मारने वाले, कुछ तुम्हें पता है?
भैया अब तो हमें कुछ नहीं मालूम है।
हम्म, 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 हम्म। तो ये है जो उस दिन सौरभ और एक जो और लड़का था ankush, जिसने उसको बुलाया था। ankush उस वारदात वाले वक्त वहां से भागने में सफल हो गया। हालांकि पुलिस उसकी भी तलाश कर रही है, लेकिन वहां पर पूरा घटनाक्रम जो बता रहा है वो पूरी चीज़ों को सिलसिलेवार तरीके से देखा है और इसने ही पुलिस को फ़ोन किया था और इसके गवाह, इसके बयान के आधार पर ही आगे की जांच भी चल रही है। एक अहम कड़ी है जो उस समय मौका वारदात पे मौजूद था और अब पुलिस आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है और उन सभी आरोपियों की तलाश में लग गई है। रोशन जायसवाल, varansi, UP Tak।